नमस्कार, मेरा नाम है संदीप। मैं स्वागत करता हूं आप सभी का the study express में। आपने आजकल न्यूज में खूब पढ़ा होगा कि जितने भी startup कंपनियां हैं या जो भी unicorn कंपनियां हैं उनमें 2022 में खूब छटनी हुई, चाहे वो unacademy हो या बायजू हो, लगभग सभी का यही हाल रहा। इसका मेन रीजन है कि इन कंपनियों में इन्वेस्टर सब ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं या इन कंपनियों को उतनी फंडिंग्स नहीं मिल रही है। आजकल इन्वेस्टर्स की पहली पसंद Cockroach Startup बन गए हैं। तो इस वीडियो में हम लोग इसी Cockroach Startup को समझेंगे और समझेंगे कि unicorn startup से एक Cockroach Startup कैसे अलग है और इस startup का नाम Cockroach Startup क्यों पड़ा। Startup की दुनिया में इंडिया, अमेरिका और चीन के बाद तीसरा सबसे बड़ा इकोसिस्टम है, लेकिन 2022 की मंदी के बाद फंडिंग का प्रकोप startup सेक्टर पर भी खूब पड़ा। पिछले साल यानी 2021 से कंपेयर करें तो जहां 2021 में 41 बिलियन डॉलर का investment आया था startup कंपनियों को, वहीं इस साल यानी 2022 में सिर्फ 26 बिलियन डॉलर का investment आया। Cockroach Startup कॉकरोच की तरह ही इकोनॉमी या वेंचर की हालात में बदलाव से बेपरवाह होते हैं। इस ग्रुप्स में ये डिसीजन लेने की क्षमता होती है कि पैसे को कहाँ खर्च करना है और कहाँ नहीं। यानी एक Cockroach Startup बाजार की हालातों और निवेश की स्थिति बदलने के बावजूद भी मार्केट में बना रहता है। इसकी सबसे बड़ी वजह विपरीत हालात में भी खर्च में कटौती करके भी एक कारोबार को बढ़ाने की क्षमता रखते हैं। आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि आखिर Cockroach Startup नाम क्यों पड़ा इनका। तो माना जाता है कि डायनासोर से भी 32 करोड़ साल पहले से कॉकरोच इस धरती पर रहते आ रहे हैं और कॉकरोच की एक खूबी होती है कि ये किसी भी स्थिति को सहन कर सकता है। एक कॉकरोच बिना सिर के भी 7 दिनों तक जीवित रहता है। इसके बाद भी इसकी मौत पानी की कमी की वजह से होती है। ये बिना खाए भी 30 दिनों तक जिंदा रह सकता है। परमाणु विस्फोट तक की स्थिति में भी ये अपनी जान बचाने में सफल रहता है। इस तरह Cockroach Startup भी कम सैलरी, कम खर्च और कम बजट वाले startup होते हैं। Cockroach Startup फिक्स्ड एसेट्स में कम investment करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर समझाऊं तो ये ऑफिस खरीदने या रेंट पर लेने की बजाय को वर्किंग स्पेस में काम करते हैं। ये हर investment के लिए सही टाइम का वेट करते हैं। ये हमेशा रेवेन्यू ग्रोथ पर फोकस होते हैं। ये कभी भी बहुत ज़्यादा जल्दी में नहीं होते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइए। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक आप सभी का दिन शुभ हो। धन्यवाद।